ओम स्रीगनी सायनम दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 19 फरवरी सौंबार के रासी फल के बारे में कीह दिन उम रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आप अपने आज के दिन को रिवी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं ज से समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने वीडियो पहुंच सके चलि दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा कुम राशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजटिव रहने वाला हैं दोस्तों यदि आप वैवसाय करते हैं या यदि आप नौकरी करते हैं तो निवेश के लिए भी आज आप अवसर ढूंड सकते हैं यह आपके आर्थिक निवेश के लिए अच्छा हो सकता है जिससे आपको आर्थिक लाब प्राप्त होने के अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं आज आपका भाग्य भी अच्छा स साथ देगा तथा कामकाज के छेत्र में आपको अच्छी सफलता आज प्राप्त हो सकती है जैंदोस्तों चल अचल संपत्ती के द्रश्टी से भी निवेश करना आपके लिए आज बहुती अच्छा हो सकता है इसलिए समय और परस्तिती को देखते हुए निवेश का भी आज अवसर तलासें तथा निवेश करें जिससे आपको क्याम्याभी अच्छी प्राप्त हो और आर्थिक इस्तिती आपकी काफी मजबूत हो दोस्तों साथ इसाथ कोई प्रत्यासित आए या सायद विरासत आपका इंतजार कर रही है इस आए का अच्छे से प्रियोग करें जै के लिए जरूर रिशर्च करें अपने आसपास के लोगों से मिलें और अपने वरिष्ट को प्रबावित करने के लिए सब्दों की अपनी निपुणता का प्रियोग करें अपने केरियर को बढ़ाने और कुछ पैसेवर योजना या रणनीतियां बनाने के लिए यह एक शा उठाएं और नए तरीके से काम करने का मौका हाथ से ना जाने दे अपनी रचनात्मक्ता से अपने घर को खूबसूरत बना सकते हैं अपनी कारचमता से दूसरों को आज आप प्रबावित करेंगे कारचेत्र में तरक्की के योग हैं आस्मिक धनला भी आज आपको हो सकता ह दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो घरेलू समस्याओं को दूर करने में ही आपका घरेलू विकास संभव है अन्यता परिसानिया बढ़ सकती हैं अपने आप पर भरोसा करें तथा अपने घर परिवारक के सदस्यों पर भरोसा करें क इसलिए घर परिवार में आपसी समंजस बनाए रखने का प्रत्न करें तथा एक दूसरे पर भरुशा करते हुए किसी भी कार्रे को करें अपनी जिम्मेदारियों को निभाने का पूर्ण प्रियास करते हुए माता पिता से सम्मंद मधूर बनाए रखने का प्रियास करें ऐस व्यक्ति के पास जाएं जिसे जरूत है जैसे आपके भाई बेहन माता पिता या पडोसी उन्हें सांते प्रदान करें यह समय सांसारिक और वहवारिक मामलों पर ध्यान केंद्रित करने का नहीं बलकि अपने दरश्टिकोन को बदलने और नए विचारों को सोचने का है बहु वही करते रहें जो आप कर रहे हैं और आपको जरूरी सफलता मिलेगी एक नुकसान या दुखद जो अभी सायद आपके परिवार को प्रबावित कर रहा है आपको बेचेन करेगा दोस्तों कार्रेभार की आज अधिकता से जरूरी कामों को आज समय पर नहीं दे पाएंग दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शरेनी वाली हैं दोस्तों आपको अपने प्रेम जीवन में आज समल कर चलना होगा क्योंकि जरासी भी बात बड़ी हो सकती है और उसका प्रभाव आपके प्रेम जीवन में नकारत्मक रूप से आ सकता है आपकी प्र दोस्त के रूप में आपका साथ देगा दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन साबित होने वाला है इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्त खर्च की भी अधिता रहेगी जिस पर आपको कंट्रोल करना पड़ेगा साथी साथ नौकरी करने वाले जातकों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा विध्यार्तियों के लिए दिन आज का मिला जुला रहने वाला है दोस्तो आज आपके लिए वैपार से संबंदित किस यात्रा पर जाने के भी योग बनेंगे तोट का चैरी से संबंदित कोई अच्छी खुसकबरी आज आपको प्राप्त हो सकती है साथी साथ जो लोग सरकारी छित्र में नौकरी करते हैं उन्हें जल्द ही सरकारी वाहन अत्वा मकान का सुक मिल सकता है आपकी आमंदनी में अच्छी खासी व्रद्दी आपको आने वाले समय में देखने को मिल सकती है दोस्तो समय आज का आपके केलियर केरे काफी अनुकूल होगा और आपको सरकारी छित्र में काफी फायदा होगा आपको अपने कामों के लिये श्वैम पर ही निर्बन होना होगा ना कि दूसरों पर साथी साथ बेरोजगारों को भी रोजगार के ने अफसर आज प्राप्त होंगे वेपार धंदे में अच्छा लाब मिलने की संभाव न रहेगी लेकिन अनावस्षक खर्चों की भी अधिकता रहेगी शावधन रहें दोस्तो बात कर लेते हैं जापका स्वास्त कैसा र हद आवस्षक हैं जिससे समय रहते किसी भी तरह की अनहुनी को रोका जा सके शावधन रहें इसलिए दोस्तो आप अपने खान पान पर विशेश रूप से ध्यान दें साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स् हैं आज आपके लिए विशेश रुपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निरवत्र होने के बाद एक जोड़ी नई चपल भगवान भोलेनात का इसमरन करते हुए किसी जवर्तमंद को दान करें जा दोस्तो ऐसा करने से भगवान भोलेनात बहुत जल्द प्र किसे इस लाभ प्राप्त होगा दोस्तो भगवान भोलेनात का सिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै भोलेनात अवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद